नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका MIND EXAM के यूट्यूब चैनल पर। जी हां दोस्तों, फाइनली दो साल का लंबा इंतजार आपका खत्म हो चुका है। एसएसबी ने दोस्तों SSB Tradesman भर्ती 2020 के दोस्तों फिजिकल शुरू कर दिए हैं। ऑफिशियली दोस्तों ड्राइवर के Admit Card भी जारी कर दिए हैं, परंतु दोस्तों बाकी ट्रेड के अभी तक Admit Card जारी नहीं किए गए हैं। चार अप्रैल से दोस्तों ड्राइवर के आपके फिजिकल शुरू होने वाले हैं, परंतु दोस्तों जो बाकी पोस्ट बची हैं, बाकी ट्रेड बची हैं, उनके फिजिकल कब तक होने वाले हैं, इस वीडियो में दोस्तों कंप्लीट जानकारी हम आपको देने वाले हैं। क्या उनके भी एक एक करके आपके ट्रेड के फिजिकल होंगे या सभी के आपके एक साथ होने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों जिनके ड्राइवर के Admit Card आ चुके हैं तो दोस्तों लगातार अभ्यर्थी पूछ रहे थे कि सर फिजिकल में कौन कौन सी एक्टिविटीज़ करवाई जाएगी, इन फिजिकल में क्या क्या होने वाला है, और इसी के साथ दोस्तों आपका फिजिकल के टाइम आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं। साथ दोस्तों अभी तक आपने Admit Card Download नहीं किया है तो Admit Card Download आप कैसे कर सकते हैं, इस वीडियो में दोस्तों हम आपको कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल रहने वाला है। तो आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि इस वीडियो को बिना स्किप के, बिना छोड़े कंप्लीट और अंत तक देखिएगा, तभी आपको एक एक चीज़ें समझ में आने वाली है। हर जानकारी दोस्तों ऑफिशियली तौर पर हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो पास में बेल आइकन है उसको भी प्रेस जरूर कर लीजिएगा, ताकि दोस्तों SSB Tradesman संबंधित आपको जानकारी आगे भी सबसे पहले पहुंच सकें। क्योंकि दोस्तों चार अप्रैल को जैसे फिजिकल शुरू होंगे तो सीधे सेंटर से हम आपके लिए लाइव रिव्यू लेके भी आने वाले हैं। वही दोस्तों आपका फिजिकल किस दिन है और किस डेट को है और इसी के साथ दोस्तों कहाँ होने वाला है, कमेंट करके आप जरूर बताएगा। सबसे पहले दोस्तों अभी तक अगर आपने Admit Card नहीं देखे हैं तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे पहले आपको वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों फर्स्ट कमेंट में भी मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके लेटेस्ट Admit Card के ऑप्शन में जाके दोस्तों अभी आप अपने Admit Card दोस्तों देख सकते हैं। और दोस्तों अभी तक अगर आप अपना जो अपना रजिस्ट्रेशन आईडी है या दोस्तों पासवर्ड भूल चुके हैं तो वो भी दोस्तों फॉरगेट कर सकते हैं। उसका वीडियो भी दोस्तों चैनल पर अवेलेबल है, उसको जाके आप देख के है स्टेप बाय स्टेप अपना Admit Card Download कर लीजिए। जैसे दोस्तों जो लिंक दिया उस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों ये वेबसाइट खुलेगी और दोस्तों सबसे पहले आपको दिखाई देगा SSB Tradesman Admit Card और यहीं से दोस्तों आपको कंप्लीट जानकारी मिलने वाली है। तो इस पर क्लिक करके आगे बढ़ते हैं। उसके बाद दोस्तों थोड़ा सा आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको सबसे पहले यहाँ दिखाई देगा Download Admit Card और दोस्तों यहाँ आपको क्लिक करना है और आपकी वेबसाइट है ऑफिशियली खुल जाएगी और वहाँ से आप अपनी डिटेल डाल के है यहाँ अपने Admit Card Download कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आपको पता है कि सबसे पहले आपके फिजिकल होने वाले हैं और दोस्तों फिजिकल के साथ आपका ट्रेड टेस्ट नहीं होगा, सबसे पहले फिजिकल होगा। जो फिजिकल क्वालिफाई करेंगे उनका दोस्तों आपका एग्जाम होगा। एग्जाम पास करने के बाद दोस्तों आपका ट्रेड टेस्ट होने वाला है। तो अगर आपके पास यहाँ जो आपका दो साल का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मांगा गया था वो नहीं है, तो आपको टेंशन करने की दोस्तों बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और दोस्तों आगे बढ़ते हैं तो दोस्तों सबसे पहले बात करें तो आपकी रनिंग है वो आपकी कितनी होने वाली है। दोस्तों अगर आप मेल कैंडिडेट हैं, क्योंकि फिजिकल आपके है सबसे पहले है ड्राइवर के होने वाले हैं, तो उसके लिए सिर्फ और सिर्फ मेल अभ्यर्थी अप्लाई कर पा रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ आपके जो फिजिकल है उसमें आपकी चार पॉइंट आठ यानी दोस्तों अड़तालीस मीटर की रनिंग होने वाली है, जिसके लिए आपको चौबीस मिनट का समय दिया जाएगा। फीमेल के दोस्तों जो भी आपकी ट्रेड है उनका फिजिकल अभी नहीं हो रहे हैं, उनके लिए चौबीस सौ आपका मीटर की रनिंग है और उसके लिए अठारह मिनट का आपको समय दिया जाएगा। इसी के साथ दोस्तों आपका ना तो यहाँ जो आप फिजिकल के साथ लॉन्ग जंप होगा, ना ही दोस्तों हाई जंप होगा, बाकी एक्टिविटीज नहीं होने वाली है। आपके चेस्ट चेक होने वाला है, चेस्ट दोस्तों 80 से आपका पिचासी होना चाहिए, हाइट दोस्तों 170 सेंटीमीटर होनी चाहिए। और दोस्तों एसटी के लिए आपका थोड़ा सा हाइट में और दोस्तों आपका चेस्ट में रिलैक्सेशन है, परंतु दोस्तों बात तो ये है कि आपका जैसे कि आप देख सकते हैं अगर आप एसटी कैटेगरी से हैं तो आपकी हाइट एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर है तो भी चल जाएगी, और दोस्तों चेस्ट आपका छिहत्तर से इक्यासी है तो भी दोस्तों आपका चल जाएगा। अब दोस्तों आपके जो फिजिकल होंगे उस समय आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ने वाली है। वैसे दोस्तों आपके Admit Card पर सारी जानकारी मेंशन है, परंतु दोस्तों आपको कुछ डॉक्यूमेंट लेके ही जाने, जिसमें आपकी टेंथ की मार्कशीट है। इसके अलावा दोस्तों इसके अलावा दोस्तों अगर आप S C, S T, O B C से बिलोंग करते हैं तो दोस्तों उसका सेंट्रल लेवल का कास्ट सर्टिफिकेट भी आपको लेके जाना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों एस टी कैटेगरी के अभ्यर्थियों को हाइट में भी रिलैक्सेशन है। इसके अलावा दोस्तों आपका है यह चेस्ट में भी रिलैक्सेशन है, तो आपको सर्टिफिकेट लेके ही जाना पड़ेगा। उसके अलावा दोस्तों जब भी आप सेंटर पर जाएं तो दोस्तों आप अपना यहाँ पूरा सामान लेके जाएं और दोस्तों समय से पहले ही सेंटर में पहुंच जाएं, यहाँ आपका लिखा भी गया है। इसके साथ ही दोस्तों आपको मैं बता दूं कि यहाँ ये भी चीज़ें लिखी गई है कि दोस्तों आप है जो भी आपका है यहाँ पहचान पत्र, जिसमें ड्राइविंग लाइसेंस है, वोटर आईडी है, आधार कार्ड है, पैन कार्ड है, ये दोस्तों लाना आपको ज़रूरी है। जी हाँ दोस्तों, अन्यथा आपको सेंटर पर है वो यहाँ घुसने की अनुमति है दोस्तों, एंट्री आपको नहीं मिलेगी। इसी के साथ दोस्तों आपका साफ सुथरा है वो बायां हाथ का आपका जो अंगूठा है वो होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों थंब इंप्रेशन आपका होने वाला है। इसी के साथ दोस्तों एक जानकारी ये भी है कि पीईटी पीएसटी के लिए कोई यात्रा किराया स्वीकार्य नहीं है, यानी आपको कोई भी किराया है वो एसएसबी नहीं देगी। अभ्यर्थी को दोस्तों खुद से हो दो से तीन दिन का अरेंजमेंट खुद से करना पड़ेगा, क्योंकि फिजिकल आपका लंबा चल सकता है। अभ्यर्थी अगर किसी भी बारिश की वजह से रुक सकता है या दोस्तों फिजिकल आपका लंबा चलता है तो दोस्तों दो से तीन दिन आपको रुकना पड़ सकता है। वैसे आपका एक दिन में फिजिकल कंप्लीट हो जाएगा। और एक महत्वपूर्ण जानकारी ये भी है कि फिजिकल दोस्तों बहुत गर्मी में हो रहा है, तो दोस्तों उसके लिए भी आपको अच्छे से प्रिपेयर करना पड़ेगा, फिजिकल की तैयारी अच्छे से करनी पड़ेगी, तभी दोस्तों आप फिजिकल क्वालिफाई कर पाएंगे। अड़तालीस सौ मीटर की रनिंग है, बहुत मुश्किल काम हो जाएगा अगर आपने प्रैक्टिस नहीं की है तो अड़तालीस सौ नहीं, आप दो किलोमीटर की रनिंग भी नहीं कर पाएंगे। तो इसी के साथ दोस्तों जैसे आपका फिजिकल कंप्लीट हो जाएगा तो उसी दिन से आपको रिटन एग्जाम की तैयारी में जुट जाना है। तो दोस्तों रिटन एग्जाम की तैयारी करने के लिए हम आपके लिए एक अप्रैल को बैच भी लेके आ रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, एक अप्रैल को बैच भी लेके आ रहे हैं।
दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में MIND EXAM की एप्लीकेशन का लिंक दिया गया, उसको डाउनलोड करके रख लीजिए। एक अप्रैल को आपका बेच का अनाउंसमेंट भी हो जाएगा, तो फिजिकल पास करते ही आपको बैच जरूर ज्वाइन कर लेना है, ताकि दोस्तों आपकी कहीं भी पढ़ाई में भी कोई कमी ना रहे और दोस्तों बेहतरीन आप एग्जाम में स्कोर करें, क्योंकि दोस्तों वही नंबर आपको फाइनल सिलेक्शन दिलवाने वाले हैं। और दोस्तों बेहतरीन तैयारी करते रहिए, गर्मी में फिजिकल होने वाला है तो बेहतरीन तैयारी करेंगे तभी दोस्तों आप वहां फिजिकल क्वालिफाई कर पाएंगे। ये चीज़ आपको अच्छे से ध्यान रखनी है। और दोस्तों जो बाकी ट्रेड बचती है उनका फिजिकल कब होगा उसकी भी जानकारी मैं आपको दे दूं। इसके दोस्तों फिजिकल आपका मिड मई तक चलने वाले हैं और दोस्तों इससे यानी दोस्तों जो मई का फर्स्ट वीक होगा उस समय आपके जो बाकी ट्रेड है उनके भी फिजिकल के Admit Card जारी कर दिए जाएंगे। इसमें दोस्तों ट्रेड में आपके ज़्यादा फॉर्म थे इसलिए आपका अलग से सेपरेट फिजिकल हो रहा है। बाकी ट्रेड के दोस्तों एक ही साथ आपके फिजिकल होने वाले हैं और उनके भी दोस्तों मई के लास्ट तक और जून के फर्स्ट वीक से फिजिकल शुरू हो जाएंगे, तो अभी से आप तैयारी में जरूर जुट जाएगा। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।